राम राम, सत श्री अकाल भाई सारे भाइयों ने। आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm पर आप सब भाइयों का स्वागत है। जो भी भाई चैनल से नए जुड़े हैं, वीडियो को देख पा रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी दबा दें भाई, ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब भाइयों को मिलता रहे। और जो भाई अपने Facebook page Dhanda Murrah farm से जुड़ना चाहते हैं, पेज को लाइक करें, फॉलो करें और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें भाई। पहले तो भाई आज आप सब भाइयों को नए साल की बहुत बहुत बधाई हो। आपके घर में सुख शांति रखे भाई, सब भाइयों के जो पशुपालक हैं उनके पशुपालक में बाधा हो। तो आज आप सब भाइयों को जो इंडिया की कह सकते हैं या वर्ल्ड की टॉप भैंसों में भाई, टॉप भैंसों में गिनती होती है रेशमा भैंस की, उसकी वीडियो मैं आप सब भाइयों के सामने लेके आया हूँ। वो वीडियो डालने का मैं सारा आपको आगे वीडियो में डिटेल से बताऊंगा भाई। रेशमा भैंस ने जैसे जो वीडियो आप देख रहे हैं या जो अब वीडियो चलेगी, जो ये वीडियो है, इसमें रेशमा भैंस ने चौथे ब्यांत बच्चे को जन्म देना था। वीडियो ब्याने से दो तीन दिन पहले शूट की गई है और बड़ी खुशी की बात है कि भाई मालिक के लिए भी खुशी की बात है और जो किसान भाई हैं जिन्होंने इसके बुलों के सीमन यूज किए हैं या यूज करना है, उनके सामने सारी डिटेल क्लियर पानी की तरह साफ भाई वो भी देने का अपना फर्ज था, क्योंकि नरेश भाई कोई यूट्यूब चैनल तो नहीं चलाते भाई, वैसे फेसबुक है, पेज है, वो फेसबुक पे भाई की आईडी है नरेश बेनीवाल के नाम से। रेशमा भैंस नरेश बेनीवाल भाई के पास है और इसने खुशी की बात यह है कि भाई बच्चे को जन्म दे दिया है। इसने अब की बार एक सुंदर सी कटड़ी को जन्म दिया है। मैं इसने जितने भी बच्चे दिए हैं उनके डिटेल भी मैं आप सब भाइयों को बताऊंगा। सुंदर सी कटड़ी को जन्म दिया है और रेशमा से उम्मीदें भी बहुत ज़्यादा हैं भाई। देखो और टाइम मौके की बातें हुए हैं, आज बड़ी बात कर ले उसमें कोई फ़ायदा नहीं होता। ये पशु है, इसका आपको भी पता है कि भाई एक घंटा जुगाड़ ना करे वो दूध के टाइम पे, मैं पहले भी कहता रहा हूँ। और ये तो भाई अभी अभी ताज़ा ब्याई है, उम्मीदें बहुत अच्छी है भैंस से भाई, आने वाला टाइम बताएगा भाई क्या करेगी। देखो उम्मीद भी है और खुशी भी होगी कि भाई भैंस एक अच्छा रिकॉर्ड कायम करे, क्योंकि उसमें देखो अब की बार चौथे ब्यांत है तो उम्मीदें अच्छी है।
और इसने अब की बार जो कटड़ी को जन्म दिया है, वो अपने जो दस छब्बीस निन्यानवे बुल है, उसकी कटड़ी को जन्म दिया है। इससे जो पहला बच्चा था, वो भी आगे आपको वीडियो में दिखेगा, और जो अब वाली कटड़ी है, वो भी मैं आगे वीडियो में आप सब भाइयों को दिखाऊँगा। ये जब पहले ब्यात ब्याई थी, उस टाइम पे हम लेके आए थे तो उस टाइम इसके नीचे कटड़ा था। और पहले ब्यात, दूसरे ब्यात, तीसरे ब्यात, चौथे ब्यात आज भी नरेश भाई के पास ही है और इनके घर पे है। जो इसने फीमेल को जन्म दिया है, वो ये आप देख सकते हैं, शानदार कटड़ी है भाई, दस छब्बीस निन्यानवे। एच एल डी बी का बुल है कि इसार बोआइन का मेरे को इतना नहीं पता है, वो आप कंफर्म कर लेना, उस बुल की कटड़ी को जन्म दिया है। और जो ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो इसकी पिछले ब्यात की है। जब पहले नए साल पे इसकी लाइव चलाई गई थी, नई साल के लगभग, या पता नहीं बारहवें महीने के लास्ट में, जब भाई टिकरी बॉर्डर पे थे, जो अपनी तरफ़ से किसान सेवा में योगदान दे पाए वो दिया। उस टाइम पे इसकी लाइव करवाई थी नरेश बेनीवाल भाई ने तीस किलो नौ सौ छिहत्तर ग्राम की। तीसरे ब्यात थी, अब की बार चौथे ब्यात है, उम्मीद और भी अच्छी है। जो ये आगे बच्चा बैठा देख रहे हो आप, ये पिछले ब्यात इसके नीचे फीमेल थी अपने चैंपियन गंगा बुल की। देखो सारे बुल यूज़ किए हैं, लाडला भी, चैंपियन गंगा भी, भाई अब दस छब्बीस निन्यानवे भी, और जो पहला बुल है वो इसके ऊपर एम एक सौ पचास का जो रफ्तार बुल है वो है। आप साइड में पीछे देखा होगा भाई सुल्तान बुल भी खड़ा था। देखो ये वीडियो पुरानी है तो वो भाई परमात्मा को प्यारा हुआ। देखो आजकल ये बीमारी ही भी चली हुई है पशुओं में, मैं एक दो ग्रुप में देखूँ हूँ, बेचान चक से पशु मर जे हैं। फिर ये सांस का धन है भाई, कोई पता नहीं लगता, बहुत घाटा हुआ इस चीज़ का। ये आगे चैंपियन गंगा बुल वाली ही कटड़ी देख रहे हैं शायद आप। तो ये आपको मैं रफ्तार बुल दिखा रहा हूँ, जो इसका पहला बच्चा था, पहला कट्टा कह सका हाँ। तो रफ्तार बॉडी बनतर का बहुत बढ़िया भाई, प्योर जेड ब्लैक है, सींग खुला है, सींग माँ का भी खुला है और बुल का भी खुला है। तो पीठ क्वालिटी एक नंबर की है, नीचे से देखें बहुत साफ सुथरा बुल है। और इसके बच्चे भी आने लगे भाई, अपने पास भी आई हुई है कटड़ी, बहुत ही टॉप क्वालिटी की आई हुई है। पूंछ पूरी ब्लैक है, हाइट लेंथ बहुत निकाली हुई है, सींग खुला है भाई। देखो जो चीज़ें हैं वो आप सब भाइयों के सामने हैं। और इसका सीमन भी बहुत यूज होने लग रहा है, तो भाइयों को उम्मीद है कि वे भैंस अच्छा दूध निकाले और खुशी भी होगी भाई।
चाहे किसी भाई की हो, साफ़ सुथरा दूध निकलेगा और आप सब भाइयों के सामने होगा। देखो, और पशु की सेटिंग पे बात है, आज ये नहीं कहेंगे कि भाई इतना निकाले, वो पहले बात कहनी भाई देनी आ जाकर है। देखो, जितना भी निकालेगी आप सबके सामने होगा। ये जो दूसरा बुल तैयार हुआ है इसका, ये जब छोटा बच्चा था, नरेश भाई के फार्म पे था तो ये भाई ने सेल कर दिया था भाई। ये भी आज आगे मैं वीडियो में दिखाऊँगा, बहुत शानदार बना हुआ है। भाई ने इसका नाम yugpaju के नाम से रखा है। पाजू गाँव है भाई का, जिनके पास ये बुल, ये कटड़ा जाके बुल बनया है। ये भी रेशमा का ही बच्चा है भाई। और फादर लाइन से इसकी बात करें तो ये लाडला का बच्चा है। पहले वाला एम एक सौ पचास का है और ये लाडला का है। और जो इसने फिर कटड़ी दी वो अपने चैंपियन गंगा की थी और अब जो कट्टी दी है वो दस छब्बीस निन्यानवे की है। बहुत शानदार कट्टा बनया भाई। भाइयों ने इसके सीमन भी तैयार करवाए हैं, रफ्तार के भी तैयार हैं और इसके भी हैं। देखो नरेश भाई के डेयरी फार्म से गया है, मैं ही भाइयों की बात करवाई थी, तो मैं ये कहूँगा कि भाई रफ्तार के भी यूज करो और इस बुल के भी यूज करो, बहुत अच्छी लाइन होगी। मानो लाडला फादर हो गया और मदर रेशमा है, पूंछ थोड़ी वाइट है, वो आप सब भाइयों को वीडियो में आगे भी दिख रही है और अब भी दिख रही है भाई। पीठ क्वालिटी से रेशमा की भी सेम है, रफ्तार की भी सेम है और इस कटड़े की भी सेम बनी है। आप जो अगर तीनों का मिलान करोगे तो पीठ क्वालिटी से, लंबाई से बहुत बहुत बढ़िया बने हुए हैं। ये अभी लग शायद खीरा है या दो दांत तोड़ गया, मेरे को इतना तो नहीं आइडिया, लेकिन हाइट लेंथ बहुत बढ़िया बनी हुई है कटड़े की। और आने वाले में ये टाइम में यही उम्मीद करांगे कि भाई बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, क्योंकि लाडला इसका फादर है भाई और माँ रेशमा होगी, अच्छी लाइन होगी, तो उम्मीदें हैं। देखो आने वाला टाइम बताएगा। और रेशमा से भी भाई भविष्य में यही उम्मीद करांगे कि भाई अच्छा दूध का रिकॉर्ड बनाए। और रमेश भाई, नरेश भाई को बधाई हो भाई इस बात के लिए कि भाई इन्होंने अच्छी भैंस तैयार कर रखी है और साथ में उसके जो दो बुल हैं मार्केट में दिए हैं भाई, एक अपने पास और एक yugpaju के नाम से इसका सीमन अवेलेबल है भाई। जो भी भाई इसका सीमन लेना चाहे तो मैं भाई का नंबर जिनके पास बुल है उसका डाल दूंगा। आपको रेशमा कैसी लगी, उसके काफ कैसे लगे, कमेंट के माध्यम से ज़रूर राय दें। आप सब भाइयों का तहे दिल से।